हेलो फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं NN Sports और NN Sports में आज बात करते हैं विवादित केपीएल की, जिसे पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड आयोजित कराना चाहता है। लेकिन BCCI ने भी साफ कर दिया है कि जो भी खिलाड़ी इस लीग में खेलेंगे उनके लिए BCCI एक बड़ा फैसला लेगा। BCCI का यह फैसला क्या है, इसके बारे में आपको डिटेल से बताएंगे। लेकिन आपने अगर अभी तक NN Sports को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज NN Sports को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को दबाना ना भूलें ताकि सबसे पहले नोटिफिकेशन आप तक पहुंचे। तो चलिए दोस्तों, बात करते हैं केपीएल की। पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड यानी पीसीबी ने कश्मीर प्रीमियर लीग यानी केपीएल को मंजूरी दी। इस T20 league का आयोजन गुलाम कश्मीर के मुजफ्फराबाद क्रिकेट स्टेडियम में 6 अगस्त से होना है। इस लीग में पाकिस्तान के तमाम क्रिकेटर खेलने वाले हैं और कुछ विदेशी खिलाड़ियों के भी खेलने की उम्मीद है। लेकिन भारतीय क्रिकेट कंट्रोल बोर्ड यानी BCCI को इससे ऐतराज है, क्योंकि इस टूर्नामेंट का आयोजन एक विवादित क्षेत्र में हो रहा है। कश्मीर प्रीमियर लीग को लेकर BCCI ने इंटरनेशनल क्रिकेट काउंसिल यानी आईसीसी का भी रुख किया था। आईसीसी की तरफ से कहा गया कि यह टूर्नामेंट आईसीसी के अधिकार क्षेत्र में नहीं है, क्योंकि यह कोई इंटरनेशनल cricket टूर्नामेंट नहीं है। आईसीसी के क्लॉज 2.1.3 के तहत कोई भी राष्ट्रीय क्रिकेट संघ अपने क्षेत्र में घरेलू cricket आयोजित कर सकता है। आईसीसी केवल क्लॉज 2.1.4 के मुताबिक हस्तक्षेप कर सकता है अगर मैच किसी सहयोगी सदस्य के क्षेत्र में आयोजित किए जाने हैं। इसी को लेकर BCCI ने मुद्दे को आईसीसी के सामने उठाया था। पीसीबी का मानना है कि वो पाकिस्तान अधिकृत कश्मीर में लीग का आयोजन कर रहे हैं, जिस तरह 1983 और 1986 में भारत ने श्रीनगर में वेस्टइंडीज और ऑस्ट्रेलिया की मेजबानी की थी। यह मामला उस वक्त सामने आया जब साउथ अफ्रीका के पूर्व क्रिकेटर हर्षल गिब्स ने ट्वीट करते हुए कहा था कि BCCI उनको कश्मीर प्रीमियर लीग में खेलने से रोक रही है और धमकी दे रही है कि अगर वो केपीएल में खेलते हैं तो फिर उनको भारत में किसी भी तरह से cricket के लिए प्रवेश नहीं मिलेगा। यहां तक कि अब एक अधिकारी ने भी इसी तरह का बयान दिया है, जो कि एक चेतावनी है। BCCI ने अब केपीएल 2021 से जुड़े होने की उम्मीद रखने वालों के लिए सीमा रेखा खींची है। भारतीय बोर्ड ने दुनिया भर के सभी क्रिकेट बोर्ड से कहा है कि अगर उनके खिलाड़ी केपीएल में भाग लेते हुए देखे जाते हैं तो वो भारत में लीग में खेलने या BCCI के साथ कोई व्यावसायिक संबंध रखने पर प्रतिबंध लगा दिया जाएगा। BCCI के मुताबिक अलग अलग बोर्ड्स को अपने खिलाड़ियों को कश्मीर लीग में भाग लेने की अनुमति नहीं देने के लिए कहते हुए उन्हें सूचित किया गया है कि अगर वो ऐसा करते हैं तो वो भारत में किसी भी cricket गतिविधि का हिस्सा नहीं हो सकते। BCCI ने राष्ट्रहित को ध्यान में रखते हुए ऐसा फैसला किया है। तो दोस्तों, मतलब साफ है, अगर कोई भी विदेशी खिलाड़ी विवादित कश्मीर प्रीमियर लीग में हिस्सा लेता है तो फिर उसे भारत में खेलने की अनुमति नहीं मिलेगी।
BCCI के इस रुख से इतना तो साफ है कि बहुत सारे विदेशी खिलाड़ी कश्मीर प्रीमियर लीग से अपना नाम वापस ले सकते हैं, क्योंकि पाकिस्तान के साथ जुड़कर और कश्मीर प्रीमियर लीग में खेलकर उन्हें कोई फायदा नहीं होने वाला, जितना फायदा वो भारत में कमा सकते हैं। ऐसे में कोई भी cricket बोर्ड BCCI से दुश्मनी नहीं लेना चाहेगा। वहीं कई खिलाड़ी अपने बोर्ड को फॉलो करेंगे और ऐसे में बहुत मुमकिन है कि ज्यादा से ज्यादा विदेशी खिलाड़ी केपीएल से अपना नाम वापस ले लेंगे। तो दोस्तों, आपको ये वीडियो कैसा लगा? वीडियो पसंद आया तो इसे लाइक करें, जितना ज्यादा हो सके शेयर करें और ज्यादा जानकारी के लिए आप हमारे YouTube sports channel NN Sports को सब्सक्राइब कर सकते हैं।